मम्मी का नाम क्या था कमला और पापा का सरूप पंड़त सरूप पंडित पंडित जाती से बिलों करते थे हैं और पेरेंट्स क्या पापा क्या करते थे मंदिर में जाते थे मंदिर में आप भी जाते थे कभी कभी साथ में हाँ आपको भी आता है थोड़ा बहुत पुजाबा इस बच्चे ने उसी जग है को क्यों चुना एक्जेक्ट जग है सेम देखो इसकी शकल भी सेम मिल रही है हर चीज यह सही बता रहा है तो यह चीज जो आपको वो बार-बार लोग कह रहे हैं कि यह गलत है यह गलत नहीं है यह सच्चा ही है तो नमस्कार मैं मुझा बार-बार जो इस वक्त आप ग्राउंड मीडिया देखने लग रहे हैं लवीश जो पुनर जनम की जो स्टोरी त्यार करने लग रहे हैं लवीश इस वक्त आप देख सकते हैं यहाँ पर और इनके स्कूल में हमारी टेम पहुंचिए बाल विकास सीनि स्कूल में हमारी टेम पहुंचिए हैं जनम को लेकर के जो स्टोरी हम तयार करेंगे तो फिलाल आप देख को हो बाल विकास सीनिर स्कूल में हमारी टेम पहुंचिए हैं जनम को लेकर के जो स्टोरी हम तयार करने लग रहे हैं इससे पहले की भी जो वीडियो आपने देखिए लाखों में भी हुआ हैं और अच्छा प्यार आपने वीडियो को दिया है लेकिन कई जो जो कोमेंट आने ल जो माता पीता हैं उनसे भी पूछे कि कितने वो सैडिस्फाइड इस बात को लेकर के कि जो उनका बेटा है दुबारा से फिर उसको जो अपने जनम पिसले जनम की बाते हैं वो याद आई है और कुछ साथी लिख रहे थे कि एक अलपनी गटना आप अपनी वीडियो आने के लिए आप ये डाल रहे हैं अलगि आसा नई है क्योंकि खुद इसके जो महमी बापा हैं इनके जो दादा दादी हैं उनसे भी हमने पूछा पूछताच की और बहुत सारे वेक्तियों से हमने पूछा जब पूनर जनम को लेकर के क्या आप मानते हैं तो उन्होंने क कि पूनर जनम की जो बाते हैं वो सचाई होती है कुछ यूनिक ही होते हैं इनको अपने पीसले जनम की जो बाते हैं वो याद आती है तो इससे व Always के वीडियो है वाहल हो हमने लग रही है बात चीत करेंगे लभी लेकर के मैंस सब से पहले द आ टी को राम रमली आप भी है जी और नमस्ते अधां तैसेँ तर्षिल दोटा certificates क्या नमस्ते खुल क्रिक्र भाल विकास सिनियर स्केंड़ी निय्ग सत्कुलबाई और इसे इसी स्कुल में पढ़ते हैं कोर कौन ये इंच वाह बिकास का सिनियर से कैंडर स्कुला ने पोट चाहेंगे पुनो जनम के आपने भी वीडियो देखिये लवीश की और सब से पहले आप यही बताए कि पुनो जनम को लेकर कि आप क्या मानते कि पुनो जनम होता है देखो इस बच्चे की स्टोरी का भी हमें पता लगया जो कि यह बच्चा हमारे पास सुरू से पढ़ रहा ह नरसरी से है तो तीन साल का था तबाया था हमारे पास और इसके दादा दादी ने हमें बताया कि बच्चा थोड़ा सा ऐसे बोलता था रामाई रामाई में हम सोचते थे पता नहीं क्या बोल रहा है तो फिर किसी वज़े से हम आज गए हुए थे तो इसने कुछ ऐसा बताय यह मेरा घर है कुछ ऐसा तो जैसे उन्होंने बताया लेकिन जब यह सारी सचाई वहां जाके अपनी उसको मदर को पैचानता है सारी बताता है तो बिल्कुल मानती हूं मैं तो इस चीज़ को कि कुनर जनम हो सकता है क्योंकि एक दो बार पहले भी कैसी केस्त सुने हुए है देखे हुए हैं तो तो बो सकता है विल्कुल कि क्या सुम नाम मजी आपका ओमपरभा ओमपरभा जी तो कैसा लख है आपको आपके स्कूल का ही चातर है और पूरे अर्याना पूरे देश के दाज़िन की जो वीडियो है काफी वायल होने लगा एक हैलागो देखी जा रही तो किसी भी पेरेंट्स के लिए ऐसी जो दुखदाई गटना होती है उसमें बच्चा पता लगता है कि यह पुनर जरम का वही बच्चा है तो बहुत अच्छा लगता है उनको भी अच्छा लगा और हमें भी सुनके यह लगा कि देखो डबल पेरेंट्स हो गए हैं दोनों इस समझ सकती है कि दुबारा से जब उसका बेटा फिर आ जाता है तो सायद कुछ परसेंट उसका दरद है वो खतम हो जाता जिन दुखों से वो जूजरी होती है उस टाइम बिलकुल मानती हुमैं कि ऐसा होता है क्योंकि कोई भी पेरेंट्स जिनका बच्चा इस उमर का ज लेकिन इसके जनम का जैसे उनको पता लगा होगा, मुझे तो ऐसा लगता है कि वो काफी खुश होंगे, इनसे भी जादा खुश होंगे, साइद मुझे ऐसा लगता है, कई कमेंट आने लग रहे थे, मैंने जैसी से पूछा था, कितनी पढ़ाय करे थे पिसले जनम में आप, दसमी, तो कई देखती नुकों हैं, कि इसके कुछ परसेंट तो पड़ायाद होने चाहिए, नुकों है, नहीं पड़ाई में तो निमान सकते हैं, ऐसा कुछ याद हो, ठीक है, हमारे पास तो सुरू से है, जैसे बच्चा, तो लाडला है, दादा दादी का भी लाडला है, स् इसके चली लेकिन हैं अच्छा बच्चा है पढ़ाई में ऐसे बात नहिंग है कि कोई विकनेस है या कुछ है ठीक चलता है ठीक है अच्छा आमने जैसे पूछा था जी आगवरी पढ़ाई में कैसा मन आपका क्या बनना चाहते हो लशे क्या बनना चाहते हो भाब जी अगा कि नाइए यह तो बतावना फिर क्यों नहीं लगता है नहीं इस एज के बच्चे थोड़ा सा होते ही है उनको थोड़ा उठने में दिक्कत होती है अब करोना काल में क्या बच्चों की आत्तें भी बिगड़ गई है तो उनको यह लगता है कि अब फिर स्कूल सुरू हो गए अब फिर जाना पड़ेगा तो इस करके भी थोड़े चोटा एज का भी तो कम है अशा लविए से करोना टाइम में छूटी बहुत थी आप एक साल गर परे मन ने बर्या छूटी से नई यह तो मुझे बता रहे हैं कि बहुत दिक्कत होती है इस तरह बच्चों को ने अगर बैसे भी कई दिन के छूटी आ जाती है तो चोटे बच्चों के लिए बहुत बड़ी दिक्कत होती है कि उनको अजी आपका भी कफी लंबा एकस्पिरिंस है और आपने भी कोई मामले सुने होंगे पुर्स प्रौने जनम को ले करके क्या कहना चाहेंगे लविश को ले कर क कि जो इसके पहले पेरेंट्स थे जी उनके जो दुख दर्ग था क्योंकि जब किसी का अठारा साल का बच्चा गुजरता है तो वो चाहे मां हो या बाप हो उनके दिल के अंदर जखम हो जाते हैं और वो जखम कोई ने कोई बीमारी का रूप ले ले लेते हैं तो जब उनको हर माता पिता की आत्मा ये कहते हैं भी मरने के बाद भी तेरा बच्चा दुबारा से आना चाहिए और वो दिखाई देना चाहिए तो मैं तो ये कहता हूं भी जब उनको इसके पहले माता पिता को ये बच्चा दिखाई दिया तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा होग तो मैं तो इसको एक परमातमा का चमतकारी मानता हूँ और बहुत अच्छा मैसूस कर रहे हूं भाई इसके पहले माता-पिता और जो अब माता-पिता है वो दोनों ही इसकी तरफ देख रहे हूं भी बिल्कुल काफी बावुक भरेजबद है क्योंकि एक माता पीता को बड़ी खुशी होती है जब उसका बेटा दुबारा से उनके पास लोट करके आता है मैडम ने भी बता था और जब जुवाननी में कोई बेटा चला जाता तो बहुत दरद दुखों से जो परिवार है जिस प्रकार से बताया भाई जिसका बेटा जावा जिसका लाल जाव की मुवी पापा इनने पता चला है कि उसको पर के भी है मैडम है लास्ट में क्लोजिंग करेंगे वीडियो की लास्ट पसंन लेकर मैडम से और कैसा लगए इसको लेकर के वह पूरी जो स्टोरी है वो हमत्यार करने क्या कहने चाहेंगे लभी इसको लेकर के इतना प्यारा बच्चा है बहुती प्यारा है और जो लोग आपको ये कह रहे हैं कि ये वीडियो आप एक मतलब गलत है ये चीज ये सभी होती है और हम तो इस बच्चे में देख रहे हैं इस बच्चे ने उसी जग है को क्यों चुन और हम चुक्तों अचिया है एक मतलब बच्च लुखी और है ÖJी तो एस ऑफर कि और जे पूँछते हैं तच्च में रहता हैा पर एक बात करता है तो अभी जैसे रेगुलर रहेगा तो पढ़ाई में भी इंट्रेस्ट हो जाएगा ऐसी कोई बात निया अच्छे बच्चों में इतना ये भी निया कि पढ़ाई से बिल्कुल ही मन चुड़ाता है लेकिन इसके बात करने का जो तरीका इसके इचके उससे थोड़ा कम कर रहा था लेकिन अब तो आज तो इसमें बहुत ज़ादा चेंज देखा है में अभी जब मेर सामने अभी बोल रहा था तो बहुत परसन और मैडम आप इन से पूछिए एक बार लाई जैसे एक बार लाई जैसे मैडम ने वेक जो बातचीत की थी आप उमर थे जब आपकी पाट्सा में कितने साल के थे जब आपके जब आपको आपकी डैथ कैसे हो गई थी मृत्यू कैसे हुए थी मृत्यू करेंट लग गया तो आप कितने साल के थे जो जब हाँ नो तो बताना है अठारा साल का बताना है अठारा साल का बताना है अठारा सा खोलत जहाना है को आप अगार नहीं तो पीकिanka यह जो कि-पीडियों के स्कृधे समय है सब्सक्राइबbly चाया नहीं कि लिए उना केता है यहा है आपको पन्डित जाते इस साथ अशे को पुझ। किया थे वहाँ हो करते हैं ? पता है तीम साल से ही कि बच्चा ढ़ाई साल का ऐसे बोलने लग गया कि हमें ऐसा लग गया कि यह राम राम राइ कुछ ऐसे इस आवाद से बनता था जैसे ही जो है उसको में रोड से हमागे गए तो यह घर है यह गली है पहचान्या जैसा इनके पेरेंट्स के दोवार बताया तो जब यह सबता था इसकी दादी पुतारे जी यह राम राय राम राय ऐसे करता था तो कही ना कहीं उसको पिछले जनम की याद आ रही थी और एक जब मुझे इस गटना का पता चला तो मैंने भी इसके कलास में जाके इसे थोड़ा सा ज्यादा तो मैंने बात नहीं की बच्चे को चलो बेड़ ज्यादा यादा जाएगा तो हाँ प्रेसर नहीं डालना चाहिए तो इसने मुझे भी का राम राय उस टाइम इसने बताया और मैंने का कैसे फिर आपके मृत हुई तो इसने बताया मुझे की करण लग गए जो मैडम है जो एड मस्टर है जो यहाँ पर पूरे स्कूल को समालने लग रहे हैं तो उनसे भी हमने जो बात्चीत की है इनका भी जो कहना है क्योंकि जब यह डाई साल के थे उस टाइम प जैसे जैसे ग्रोथ होती जाएगी मतलब यह बढ़ेगी न तो वो चीजे वो यादास्त कम होती जाएगी जो पुराने केसे हमने देखे हैं उनमें तो यही सुनने में आया है अब इसका तो आगे जाके ही पता चलेगा ना हमें भी और आपको भी कितना क्या कुछ इसमें का जब तक चाहें चुरह प्यार का। इसकी माँ को कैसा लगा, एक माँ ही हमेशा अपनी बेटे की बात को समझ को, इसने कितना बताया, जिससे उनको ये लगा, पेरेंट्स को तो हर चीज आपस में, पता ही है भई, जैसे ये इसने कोई चीज ऐसी बताई होगी, तो उससे तो तुरंती लगता है, हाँ, बच्चा की है, तो डाइस साल पहले उस टाइम पर देव उमर कितनी अलवी साब, अब कितनी उमर, आठ साल, तो लग बग पांच साल, इस पांच साल पहले की बात है, तो बहुत माईने रख़ा है, लेकिन इसकी जो पूरी सचा ही है, जांस पड़तार है, रामराय गाउं में भी हम और इनके जो में में पापा है, उनसे भी हम बात चीत करेंगे, तो फिलाल तक के लिए अपने रही है, और ग्राउंड मीडिया की वीडियो कैसे लगी, कोमेंट बॉक्स में आपने अपनी राय रखनी है, वीडियो को सेयर करे, चैनल को सब्सक्राइब करे, बैल आइकन